Hello and welcome back to my channel guys. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं northeast united fc से रिलेटेड इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में और हम बात करेंगे कुछ ट्रांसफर रिलेटेड अपडेट्स के बारे में भी। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अभी तक आपने हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दो, क्योंकि वीडियोस तो काफ़ी सारे जन देख रहे हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब काफ़ी कम जन कर रहे हैं। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे, क्योंकि ऐसे ही इंडियन फुटबॉल से रिलेटेड डेली इंटरेस्टिंग अपडेट आप सभी को मेरे इस चैनल में मिल जाएगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर देना। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ग्रेग स्टुअर्ट के बारे में। तो कल ही ये स्टेटमेंट आ चुका है मुंबई सिटी एफसी के तरफ से ऑफिशियली कि ग्रेग स्टुअर्ट ने म्यूचुअली कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट कर लिया है मुंबई सिटी एफसी के साथ कुछ पर्सनल रीज़न के कारण, और ऐसा खबर है कि ग्रेग स्टुअर्ट वापसी कर सकते हैं स्कॉटिश लीग में। तो ये मुंबई सिटी एफसी फैंस के लिए काफ़ी दुखद भरा खबर ज़रूर है, लेकिन हम भी मिस करेंगे ग्रेग स्टुअर्ट को, क्योंकि ग्रेग स्टुअर्ट ने दो आईएसएल लीग शील्ड जीता है और सक्सेसफुल फॉरेनर प्लेयर्स में से कोई एक माने ज़रूर जाएंगे ग्रेग स्टुअर्ट। और उसके बाद आगे बढ़े और बात करें दूसरे खबर के बारे में, तो दोस्तों आप सभी को पता ही है कि northeast united fc management ने यासिर हामिद को साइन किया था। पैलेस्टीन के इंटरनेशनल सेंटर बैक के खिलाड़ी है यासिर हामिद और एकमात्र ऐसे विदेशी खिलाड़ी है यासिर हामिद जो अभी फिलहाल एएफसी एशियन कप जो कतर में होने वाला है वहां पर वो खेलने वाले हैं, पैलेस्टीन को रिप्रेजेंट करने वाले हैं। और ये एकमात्र ऐसे फॉरेन प्लेयर है जो अभी फिलहाल एएफसी एशियन कप में एक्टिव रहेंगे और northeast united fc के लिए इनका सर्विस अभी फिलहाल ऑफ ज़रूर रहेगा। और दोस्तों उसके बाद हम बात कर लेते हैं northeast united fc के स्पेनिश सेंटर बैक के खिलाड़ी मिचेल ज़ुबैको के संपर्क में। तो आप सभी को याद ही है कि एफसी गोवा के मैच के दौरान ही I think Mitchell Zabaco को एक सीरियस इंजरी हुआ था और बिना मैच कंप्लीट किए ही स्ट्रेचर के द्वारा मिचेल ज़ुबैको को बाहर ले जाया गया था, इतना ज़्यादा सीरियस इंजरी था। और उसी के कारण कल रात वाले सुपर कप 2024 के पहले मैच को भी मिस करते हुए नजर आए हम सभी को मिचेल ज़ुबैको, जहां पर northeast united fc को 2-1 से हारना पड़ा और मिचेल ज़ुबैको को northeast united fc की पूरी टीम काफ़ी ज़्यादा मिस ज़रूर कर रही थी। और आज से कुछ दिनों पहले यानी कि कल ही ये कंफर्मेशन आया है इंडियन फुटबॉल के काफ़ी अच्छे सोर्स माने जाने वाले आईएफटीडब्ल्यूसी के तरफ से कि हमजा रिग्राई को northeast united fc ने डेढ़ सालों के कॉन्ट्रैक्ट पर अपनी टीम में साइन कर लिया है। ऐसा ही कंफर्मेशन आया था कल ही। और आप ही सोचो, अगर आपके टीम में मिचेल ज़ुबैको और यासिर हामिद जैसे अच्छे सेंटर बैक के खिलाड़ी मौजूद है, दो सेंटर बैक के खिलाड़ी मौजूद है, तो आप तीसरे विदेशी सेंटर बैक के खिलाड़ी को क्यों लाओगे। तो दोस्तों जहां तक मुझे लग रहा है कि मिचेल ज़ुबैको पूरे सीजन से ही रूल्ड आउट हो चुके हैं, क्योंकि हमजा रिग्राई को डेढ़ सालों का कॉन्ट्रैक्ट दिया है northeast united fc management ने और एक स्क्वाड में आप छः फॉरेनर खिलाड़ियों को रजिस्टर करवा सकते हो, यानी कि साइन करवा सकते हो, और उसमें से मेनली दो सेंटर बैक के खिलाड़ी ही हर एक टीम रखती है। तो तीन सेंटर बैक के खिलाड़ी को रखने का कोई मतलब बनता नहीं है। तो यहाँ तक मुझे ऐसा लगता है कि मिचेल ज़ुबैको पूरे सीजन से ही रूल्ड आउट हो चुके हैं। हालांकि कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं है northeast united fc की तरफ से मिचेल ज़ुबैको के इंजरी को लेकर, लेकिन दोस्तों लॉजिकली अगर देखा जाए तो यहाँ पर हमजा रिगराई मिचेल ज़ुबैको के रिप्लेसमेंट में ही आए हैं डेढ़ सालों के कॉन्ट्रैक्ट पर। और इब्सन मेलो को भी northeast united fc management ने ऑफिशियली टाटा बाय बाय जना दिया है। और इब्सन मेलो एक फॉरवर्ड के खिलाड़ी है और हमजा रिगराई एक सेंटर बैक के खिलाड़ी है जो मिडफील्ड में भी खेल सकते हैं। तो एक सेंटर बैक के खिलाड़ी को एक सेंटर बैक के खिलाड़ी ही रिप्लेस कर सकता है, कोई स्ट्राइकर रिप्लेस नहीं कर सकता। तो इब्सन मेलो के रिप्लेसमेंट में हमजा रिगराई को साइन नहीं किया गया है जहां तक मुझे ऐसा लगता है, लेकिन मिचेल ज़ुबैको के रिप्लेसमेंट में ज़रूर हमजा रिगराई को साइन किया गया है northeast united fc management की तरफ से। और दोस्तों उसके बाद हम बात कर लेते हैं इयागो फाल्गोई सिल्वा के बारे में। तो जैसा कि खबर आ रहा है कि ईस्ट बंगाल एफसी मैनेजमेंट ने इयागो फाल्गोई सिल्वा को अपनी टीम में कंफर्म कर लिया है, लेकिन दोस्तों अभी तक ऑफिशियली इस बात को बताया नहीं गया है ईस्ट बंगाल एफसी की तरफ से। और उसके बाद हम बात कर लेते हैं फेडोर क्रिनिच के बारे में। तो दोस्तों आद्रियन लूना के रिप्लेसमेंट में फेडोर क्रिनिच को साइन किया है केरला ब्लास्टर्स एफसी मैनेजमेंट ने मात्र दो महीने के कॉन्ट्रैक्ट पर। जी हाँ दोस्तों, लिथुनिया से ये बिलोंग करते हैं और मेनली ये विंगर है, लेकिन अटैकिंग मिडफील्ड में खेल सकते हैं। और उसके बाद हम बात कर लेते हैं northeast united fc के न्यू बॉक्स स्ट्राइकर के संपर्क में। तो आप सभी को पता ही है कि हमजा रिगराई को सेंटर बैक के पोजीशन के लिए अपनी टीम में साइन किया है northeast united fc management ने, लेकिन इब्सन मेलो जो कि एक फॉरवर्ड थे इनको छोड़ दिया है northeast united fc management ने। तो जैसा कि खबर आ रहा है कि northeast united fc management तलाश कर रही है एक प्रॉपर बॉक्स स्ट्राइकर का, अभी फ़िलहाल यही खबर है। और इब्सन मेलो के रिप्लेसमेंट में एक प्रॉपर बॉक्स स्ट्राइकर ही आने वाला है, जैसे कि खबर पता चल रहा है। लेकिन दोस्तों अभी तक फ़िलहाल ये एक र्यूमर ही है, लेकिन दोस्तों मैं आप सभी को एक कंफर्म खबर बता ही सकता हूं कि एक स्ट्राइकर जरूर आने वाला है northeast united fc के इस स्क्वाड में इसी ट्रांसफर विंडो में। तो कुछ और खबर आता है तो मैं आप सभी से ज़रूर डिटेल्स में शेयर कर दूंगा। तो चलिए फिलहाल ये वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। तो चलो दोस्तों अब मिलते हैं अपने दूसरे वीडियो में।